नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M. S. SSC NOTES में। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ हिन्दी साहित्य के इतिहास से संबंधित बहुत ही मज़ेदार ट्रिक, जहां पर जितने भी काल हैं आपके, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल, इन चारों कालों के विषय में हम लोग चर्चा करेंगे अगर हो पाएगा समय के अंतर्गत। और सभी कालक्रम में जितने भी प्रमुख प्रमुख कवि हुए हैं, यानी जैसे आदिकाल में कौन से प्रमुख कवि हैं, भक्ति काल में कौन सबसे ज्यादा प्रमुख कवि हैं और उनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं, उनको मैं आपके सामने लेके आऊंगा और साथ में साथ आप लोगों को याद करने की बहुत ही मजेदार ट्रिक बनाऊंगा, तो आप लोगों को तुरंत का तुरंत याद हो जाएगा। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और पूरा प्रेजेंटेशन तैयार करने में भी काफ़ी समय लगा है आपके लिए, बहुत ज़्यादा रिसर्च की गई है। तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूला करिएगा। और इसमें अगर जो कुछ भी बच जाएगा उसके हम लोग अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं, शुरू करते हैं, चलिए स्टार्ट करता हूं मैं। तो सबसे पहले आप लोगों को पता है कि अगर हिंदी का काल विभाजन अगर हम लोग देखें तो हिंदी का काल विभाजन हमारा चार भागों में किया गया था, ठीक है। किसमें? आदिकाल, आदिकाल के बाद भक्तिकाल, भक्तिकाल के बाद रीतिकाल, उसके बाद कौन सा है? आधुनिक काल। सभी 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 लोग यहाँ पे कई लोग हैं, जैसे कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, सबने मिश्र बंधु हैं, सबने अपने अपने तरीके से काल विभाजन भी किया, उनका नामकरण किया। तो हम लोग अभी उस सब चीजों के चक्कर में नहीं पड़ रहे हैं। हम लोग को बस ये जानना है कि आदिकाल का समय हमारा कब है, 1000 से 1350 तक एक एवरेज में माना जाता है। 1350 से 1650 में कौन है? भक्ति काल। और 1650 से लेके 1850 तक आपका रीतिकाल माना जाता है। और 1850 से अब तक जो है समय ये किसका है? ये हमारा आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। चलिए, तो अब हम लोग को ये देखना है कि आदिकाल में कौन प्रमुख कवि हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग देखते हैं, आगे बढ़ता हूं मैं, ठीक है। तो आदिकाल के प्रमुख कवि कौन कौन से हैं देखिए, तो आगे आपके सामने आदिकाल तो दिख रहा है आप लोगों को स्क्रीन पर पूरी तरीके से। तो देखिए, तो आदिकाल के कौन से प्रमुख कवि हुए हैं और उनको याद करने की कौन सी ट्रिक होगी, तो देखिएगा। तो प्रमुख कवि की अगर बात करें तो आप लोगों को पता है अमीर खुसरो, चंद्रबरदाई, विद्यापति, नरपति, जगनीक, ये हमारे आदिकाल के प्रमुख कवि हैं। और इनमें आप लोगों को पता ही है कि अनेक अनेक प्रकार के रचनाएं की हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पे मान सम्मान बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे कि आप लोग अगर अमीर खुसरो की बात करेंगे तो प्रश्न पूछा जाता है जैसे कि हिंदी खड़ी बोली, खड़ी बोली के पहले रचनाकार कौन है, तो वो हमारे अमीर खुसरो ही हैं, ठीक है। तो याद कैसे करेंगे, तो इन कवियों का नाम याद करने का मैंने एक ट्रिक बनाया आपके लिए। तो देखिए ट्रिक क्या है हमारी कि आदिकाल में विद्या का चांद खुसरो के जग से नाराज था, ठीक है। आदिकाल में विद्या का चांद खुसरो के जग से नाराज था। विद्या से याद रखना है विद्यापति, चांद से याद रखना है आपको क्या, चांद से आप लोग याद रखेंगे चंद्रबरदाई, और खुसरो से याद रखेंगे, खुसरो से खुसरो याद रखिएगा, जग से याद रखिएगा जगनीक, और नाराज में याद रहे नर से याद रखिएगा आप लोग क्या, नरपति, ठीक है।
तो ये ना याद रखना है। आगे चलता हूं मैं, तो ये याद हो गया। अब चलिए, जैसा कि आप लोगों को कुछ कविता पता ही है, जैसे खुसरो का आप लोगों को पता है कि खुसरो बहुत ही ज़्यादा एक सूफी मिजाज के कवि थे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि खुसरो दरिया प्रेम का उल्टो इसकी धार, जो उतरा सो डूब गयो और जो डूबो सो पार। इन्होंने ही क्या किया था, इन्होंने पहेलियां बुझाना शुरू किया था। और जो आप लोग आजकल खेलते नहीं हो तो वो सब यहाँ पे जो मुकरी वगैरह है ये सब भी खुसरो के काल में ही शुरू हुई थी। चलिए आगे चलता हूं मैं, आगे देखिएगा। अब जैसे खुसरो हैं, ठीक है, तो यहाँ पर खुसरो में कौन-कौन से महान महान चीजें हैं, इन्होंने कौन-कौन सी चीजें कृत की है, इनकी कृतियां कौन सी वे देखिएगा। तो इसकी देखिएगा ट्रिक देखिएगा कि अमीर हिंद के मालिक कन्हैया है, ठीक है। तो हम ट्रिक से याद रखेंगे कि खुसरो या अमीर हिंद के मालिक कन्हैया है, तो अमीर से याद रखना है अमीर खुसरो, हिंद से याद रखेंगे क्या, नजरान ए हिंद, ठीक है। हिंद से क्या याद रखेंगे आप लोग, नजरान ए हिंद। और मालिक से या क्या याद रखेंगे, तो मालिक से आप लोग याद रखेंगे खालिक बारी, ठीक है। मालिक से क्या याद रखेंगे, खालिक बारी याद रखेंगे। और कन्हैया से क्या याद रखेंगे, तो कन्हैया से आप लोग याद रखेंगे हालत ए कन्हैया, ठीक है, याद रहेगा। चलिए, तो याद रहेगा, ये खुसरो को याद करने की ट्रिक हो गई। अब आगे चलता हूं मैं विद्यापति। विद्यापति को अगर याद करना है तो आप लोग कौन सी ट्रिक अपनाएंगे, तो विद्यापति का याद रखना है कि विद्या के पद, ठीक है, कि यहां पर याद रखिएगा विद्या के पद कीर्ति व लता की पताका है, ठीक है। याद कैसे रखेंगे, विद्या के पद कीर्ति व लता की पताका है। देखिएगा तो यहाँ देखिए पद से क्या हो गया, पद से हो गया पदावली, ठीक है। पद से हमारा क्या हो गया, हमारा पदावली हो गया। कीर्ति से क्या हो गया, कीर्ति और लता। देखिए कीर्ति के साथ आपका कीर्ति लता भी है और कीर्ति पताका, तो कीर्ति लता हो गया एक, और एक क्या हो गई, कीर्ति पताका हो गई। क्लियर हो गई बात, आगे चलूं, बहुत अच्छा। और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और ध्यान से सुनते रहिएगा कि एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और बाकी रही आपके बात चंद्रबरदाई, आप लोगों को पता ही है, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताऊ पर सुल्तान है मत चूके चौहान, तो आप लोग भी बिल्कुल मत चूकना, ठीक है। तो ये कहाँ का है, पृथ्वीराज रासो, चंद्रबरदाई ने यहाँ पर रची थी, ये महाकाव्य है। उसके बाद नरपति ने क्या लिखा है, बीसल देव रासो, नरपति का है। और बाकी आप लोगों को जगनी का है परमाल रासो, इन्हीं का है ना कि बारह बरस ले कुकुर जीवे, तेरह बरस ले जी एस आर, बरस अठारह छत्री जीवे, आगे जीवन को धिक्कार। बहुत लोग कहते हैं कि मेरा दोस्त जो है इक्कीस साल का हो गया है, ठीक है, क्यों कहते हैं आगे आप लोग समझिएगा। तो ये पूरा का पूरा आप लोगों का आदिकाल के सभी कवियों का हो गया, यानी जो कवि थे और उनकी जो रचनाएं थी उनको याद करने की मैंने ट्रिक बता दी। क्लियर हो गई इतनी बातें। अब आते हैं हम लोग भक्ति काल में। भक्ति काल के प्रमुख कवियों पर जाने से पहले मैं थोड़ा सा इसका विभाजन अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, जैसे जैसे भक्ति काल है, ठीक है, तो भक्ति काल में भी आप लोग को पता है कि कई भाग बांटे गए थे। खैर हम लोग बहुत ज्यादा डीप में भी नहीं जानेंगे, ठीक है। जैसे आपको पता है प्रेम आश्रयी शाखा है, ज्ञान आश्रयी शाखा है, कृष्ण भक्ति शाखा है, राम भक्ति शाखा है। जैसे कृष्ण भक्ति शाखा की बात करेंगे तो कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत कौन आते हैं, तो कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत जैसे सूरदास हो गए, ठीक है, रसखान हो गए, ठीक है। तो ये सब हमारे किसके अंतर्गत आ गए, कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत। राम भक्ति शाखा में जैसे आपके सबसे महान कौन है, तुलसीदास, अकेले एकलौते हैं ही, मतलब ऐसा नहीं कि एकलौते हैं, मतलब एकलौता उनका नाम ही काफी है राम भक्ति शाखा में। और उसके बाद अगर हम लोग बात करें किसकी, प्रेम आश्रयी, ज्ञान आश्रयी, तो वहां पर भी आप लोग जानते हैं कबीर दोनों में है। कबीर हो गया, उनके जो शिष्य थे धर्मदास है वो भी हैं, रैदास हैं, या रैदास को रविदास भी कहते हैं। और आप लोगों को पता ही है कि प्रेम आश्रय में बहुत लोग कहते हैं कि प्रेम आश्रय में कबीर कैसे हो सकते, तो पोथी पढ़ पढ़ी जगमुआ पंडित भया न कोई, ठीक है, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए, यह है प्रेम आश्रय का, ठीक है। तो कबीरदास का है। बाकी ज्ञान आश्रय में हम लोग जानते हैं कि कबीरदास कितना ज्ञान दिए थे कि ऐसी वाणी बोलिए घर घर झगड़ा होए, ऐसा ही कुछ था नहीं, क्या था, ऐसी वाणी बोलिए, हाँ बाकी आप लोग अपना कंप्लीट कर लीजिए। चलिए तो फिलहाल हम लोग आते हैं अपने भक्ति काल की शुरुआत पर। तो भक्ति काल हमारा क्या है, भक्ति काल के प्रमुख कवियों के बारे में देख लेते हैं, ठीक है, कौन कौन से प्रमुख कवि हैं। याद रखने का तरीका देखिए, मैंने एक दोहा बनाया है, ध्यान से सुनिएगा, एकदम बढ़िया से, एकदम लय से गाइएगा। रहीम रैदास रसखान से तुलसी मीरा का मान बना, वाह वाह करिएगा, ठीक है। रहीम रैदास रसखान से तुलसी मीरा का मान बना, सूर कबीर और जायसी से भक्ति काल का नाम बना, ठीक है। फिर से सुनिएगा, रहीम रैदास रसखान से तुलसी मीरा का मान बना, सूर कबीर और जायसी से भक्ति काल का नाम बना। इससे समझ में आया जितने भी भक्ति काल के प्रमुख कवि थे, मैंने इस दो लाइन की, आप इसको चौपाई दोहा जो भी मानना है मान लीजिए, बस छंद कह सकते हैं, इसको हम लोग मुक्तक छंद कह देते हैं, ठीक है। मुक्तक छंद का नाम देंगे तो ज्यादा उचित रहेगा। तो आप लोग को जो यहाँ पे समझ में आए मान लीजिए, लेकिन इसको याद कर लीजिए। इससे क्या होगा, कभी कभी पूछ लिया जाता है कि ये किस काल के कवि हैं, तो आप लोग को याद आ जाएगा। जैसे जायसी पूछ लिया तो आप लोग को याद रहेगा किसमें है, भक्ति काल के अंतर्गत, ठीक है। चलिए, जाति पाति पूछा नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि को होई। तो अब हम लोग आते हैं प्रमुख कवियां हो गए। देखिए रहीमदास, रैदास, रसखान, तुलसीदास, मीरा बाई और सूरदास हो गए, कबीरदास और जायसी, ये हमारे प्रमुख कवि हैं कहाँ के, भक्ति काल के। अब मैं इनकी एक एक पकड़ के सभी ने जो जो रचनाएं रची है ना, उन सभी का हम लोग यहाँ पर आते हैं। रहीम दास से शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो रहीम दास के, तो रहीम दास का पहला है रहीम दास का दोहा, ठीक है, रहीम का दोहा सोरठा नायिका पर बरसै, ठीक है। रहीम दास का दोहा सोरठा नायिका पर बरसै, ये ट्रिक है। अब थोड़ा गा के बता दूं मैं। अच्छा, आप लोग सोचते होंगे कि क्या है, लय है ही नहीं, लय देखिएगा। रहीम का दोहा सोरठा नायिका पर बरसै। अब क्लियर है, अब समझ में आ रहा है। चलिए तो यहाँ पर देखिएगा तरीका क्या है, इस ट्रिक का मतलब क्या है। तो रहीम से याद रखिएगा, रहीम दोहावली, यहाँ रहीम का दोहा है ना, तो रहीम दोहावली, रहीम सोरठा, बरवय नायिका, नायिका पर बरसै मतलब बरवय नायिका, याद रहेगा, क्लियर है। आगे चलिएगा रसखान पर। तो रसखान की ट्रिक हम कैसे याद रखेंगे दोस्तों, तो रसखान की ट्रिक याद करने का सबसे अच्छा तरीका है सूजन प्रेम की वाटिका। सूजन से याद रखना है सूजन रसखान, और प्रेम की वाटिका मतलब प्रेम वाटिका, इसे याद रखना है सूजन प्रेम की वाटिका, ठीक है, क्लियर हो गया, बहुत अच्छा। आगे चलूं मैं, चलिए तो अगला वीडियो हमारा यानी अगला कौन आता है कवि, तो हमारे प्रभु तुलसीदास जी, है ना। तो देखिए तुलसीदास क्या है, तो तुलसी के दो कवि राह में गीत गाते हैं। एक बार मैंने और कभी कराया था आप लोगों को, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। तुलसी के दो कवि राह में गीत गाते हैं, तो दो से याद रखना है दोहावली, कवि से याद रखना है कवितावली, राह से याद रखना है रामचरितमानस, ह से याद रखना है हनुमान चालीसा, गीत से याद रखना है गीत, गीत, गीत का गीतावली, ठीक है, ओके। आगे चलता हूं मैं मीरा पर, यानी हमारी मीराबाई, ठीक है। तो मीराबाई का क्या है देखिएगा, तो मीरा की नरसी, ठीक है, तो मैंने एक दोहा बनाया देखिएगा, मीरा की नरसी राग में गोविंद, रा में हो सोरठा तो गीत में गोविंद। मीरा की नरसी राग में गोविंद, राग में हो सोरठा तो गीत में गोविंद। गीत गोविंद आप लोग बता दूं, जैसे गीत गोविंद है वो हमारी जयदेव की है, लेकिन गीत गोविंद का जो टीका है, गीत गोविंद टीका, वो किसकी है, वे मीराबाई की है। और गीत गोविंद किसका है, जयदेव का है, याद रखना है, ठीक है। अगर गीत गोविंद टीका आ जाए तो मीराबाई, केवल गीत गोविंद आ जाए तो जयदेव, याद रहेगा, गुड। तो नरसी से याद रखना है, नरसी जी का मायरा, राग सोरठा, गीत गोविंद टीका और राग गोविंद, इतनी चीजें मीराबाई द्वारा रचित हैं, मतलब प्रमुख प्रमुख हैं, रचित बहुत ढेर सारी चीजें हैं। कबीरदास के बारे में आ जाते हैं हम लोग, जानकारी ले लेते हैं। तो देखिए कबीरदास का क्या है, राम के अनुराग से रचना हुई ग्रंथ की, साखी बीजक शब्द से महानता हुई संत की। वाह वाह, बोलिए वाह वाह। चलिए फिर सुनिए, राम के अनुराग से रचना हुई ग्रंथ की, साखी बीजक शब्द से महानता हुई संत की। देखिएगा याद रखने का ट्रिक याद रखना है, तो राम से याद रखना है रमैनी, अनुराग से याद रखना है अनुराग सागर, रचना से याद रखना है रचनावली, ग्रंथ से याद रखना है ग्रंथावली, साखी बीजक शब्द आप लोगों को पता ही है, और बस क्लियर हो गया। तो ये हो गया हमारे कौन, कबीरदास भी क्लियर हो गए, ठीक है। आगे आए हमारे जायसी जी, ठीक है। तो जायसी जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं उसको याद रखने का ट्रिक कौन सा है देखिएगा, तो पद्मावती के अखरावट को जायसी का आखिरी सलाम, पद्मावती के अखरावट को जायसी का आखिरी सलाम। तो पद्मावती से याद रखना है पद्मावट, अखरावट से याद रखना है अखरावट, और आखिरी सलाम से याद रखना है आखिरी कलाम, ठीक है। तो इनकी कौन सी प्रमुख रचना है? पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम। तो क्लियर हो गई बातें। तो ये हमारे कौन कौन से हो गए बेसिकली? तो ये हमारे सारे हो गए कौन से? आदिकाल और भक्तिकाल के प्रमुख कवि और उनकी प्रमुख रचनाएं। बचे कौन से? रीतिकाल और आधुनिक काल। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है इस वीडियो को लाइक करिए, इसका अगला पार्ट चाहते हो जल्दी से इसी तरीके से, जिसमें आपको एक्सप्लेनेशन के साथ tricks दी जाए, मतलब फुल कंप्लीट एक्सप्लेनेशन, और साथ में आपको एक छोटी सी ट्रिक भी दे दी जाती है ताकि आप लोगों को दोनों चीजें मैनेज हो सके। और साथ साथ आप इस वीडियो को कमेंट करके जरूर बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिएगा, जितना ज़्यादा आप लोग कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे, और तभी मैं इसका अगला पार्ट जल्दी से जल्दी लेके आऊंगा, ठीक है। तो इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो जल्दी से कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा, और comment for the next part, ठीक है। सो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, गुड नाइट।